दोस्तों, आज मैं आपको गरीब की पहली गाड़ी कहानी सुना रही हूँ। आकाश सड़क पे उदास चल रहा था क्योंकि आज उसकी नौकरी जो छूट गई थी। परेशान आकाश एक पेड़ के नीचे बैठ गया और सोचने लगा, अब क्या होगा, दूसरी नौकरी कहाँ ढूंढूं? बड़ी मुश्किल से तो ये नौकरी मिली थी और अभी अभी तो मेरी नई नई शादी हुई थी, क्या होगा, कैसे होगा? तभी उसका फ़ोन बजा। आकाश की पत्नी सलोनी का फ़ोन था। सलोनी कहती है हाँ जी तो हम नई गाड़ी कब ले रहे हैं? आकाश, अरे, ये एकदम से गाड़ी का ख्याल कैसे आया? सलोनी, अरे वो मेरी सहेली है ना मीरा, उसने एक नई कार खरीदी है, उसकी कार बहुत सुंदर है, उसने मुझे वीडियो कॉल पे दिखाई, बस मुझे भी एक नई गाड़ी चाहिए। आकाश, पर सलोनी, अभी तो मेरे पास गाड़ी खरीदने लायक पैसे नहीं है, कहाँ से मैं अभी गाड़ी लाऊं? सलोनी, वो सब मुझे नहीं पता, मुझे तो बस अपनी नई कार चाहिए तो बस चाहिए। ये कह के सलोनी ने फ़ोन काट दिया। आकाश की शादी सलोनी से अभी चार महीने पहले ही हुई थी। सलोनी बेहद जिद्दी स्वभाव की थी, उसकी इच्छाएँ बेहद ज़्यादा थी। आकाश तो शादी करना ही नहीं चाहता था, पर उसकी माँ सरला ने उसे समझाया था, देख बेटा, लड़की बहुत अच्छी है और शादी के लिए मान भी गई है, बस तू भी मान जा और ये शादी कर ले। आकाश कहता है, पर माँ, मुझे तो बेहद कम तनख्वाह मिलती है, इसमें वो महँगी चीज़ मांगने लगी तो मैं कहाँ से ला कर दे दूँगा? सरला, अरे बेटा, वो तो बाद की बात है, वैसे बीवी को तो दो टाइम का खाना ही तो चाहिए होगा, ये सही टाइम है बेटा, अभी शादी कर ले। फिर आकाश ने अपनी माँ की बात मानकर सलोनी से शादी कर ली, पर कुछ दिनों में ही सलोनी कहने लगी, देखिए आपने शादी में भी मुझे कुछ नहीं दिया, पर अब मुझे एक सोने का मंगलसूत्र चाहिए। आकाश, अरे सलोनी, अभी मैं इतनी महँगी चीज़ नहीं दिला सकता, पर मैं वादा करता हूँ तुम्हें चार पाँच महीने बाद ज़रूर दिला दूँगा। सलोनी, अच्छा तो फिर अभी एक सोने की अंगूठी ही दिला दो। आकाश, अरे वो भी तो महँगी होगी, अभी के लिए कुछ सस्ती सी चीज़ ही ले लो। सलोनी, सस्ती? अरे मैं क्या आपको सस्ती दिखती हूँ जो मैं सस्ती चीज़ खरीदती फिरूँ? ओफो, हे भगवान, ये मैंने कैसे लड़के से शादी कर ली? अरे मेरे लिए तो इतने अच्छे अच्छे रिश्ते आ रहे थे। आकाश, अरे अच्छा अच्छा, मैं देखता हूँ, अभी तुम शांत हो जाओ। फिर दो महीने की तनख्वाह इकट्ठा करके आकाश ने सलोनी के लिए एक हल्के वजन की अंगूठी ले ली, पर सलोनी तो उससे भी खुश नहीं हुई, उसके तो और बड़ी बड़ी चीज़ें चाहिए थी। उसकी सहेलियां तो हर महीने महीने ही महंगी महंगी चीज़ें खरीदती थी और सलोनी भी उनके साथ जाती थी। बस इसलिए सलोनी भी आकाश से कुछ ना कुछ डिमांड करती रहती ही थी। और फिर आकाश ने सलोनी की इन्हीं ज़रूरतों को पूरा करने के लिए एक बैंक से लोन तक ले लिया था। और अब तो आकाश की नौकरी भी छूट गई और उधर सलोनी ने गाड़ी की जिद पकड़ रखी थी, वो मान ही नहीं रही थी। और आकाश को घर वापस आते ही वो आकाश से झगड़ने लगी। सलोनी कहती है, देखो अगर आप मुझे गाड़ी खरीद कर नहीं दोगे तो मैं भी यहाँ पर नहीं रहूँगी, मैं जा रही हूँ अपने मायके। आकाश, अरे अरे सलोनी समझो जरा, देखो आज ही मेरी नौकरी छूट गई, अरे अभी तो घर चलाने तक के पैसे नहीं है मेरे पास। सलोनी, अच्छा घर चलाने तक के पैसे नहीं है तो फिर मुझसे शादी ही क्यों की? अरे जी तुम घर ही नहीं चला सकते तो शादी करने की क्या ज़रूरत थी, क्यों की फिर शादी? तभी वहाँ पर सरला आई और बोली, अरे सलोनी बहू देखो जिद ना करो, वो तो सब ठीक करने की कोशिश कर ही रहा है ना। सलोनी, नहीं नहीं माँ जी, मुझे तो अब एक नई गाड़ी चाहिए, मेरी सारी सहेलियों के पास नई नई गाड़ी है, मुझे भी अपनी सहेलियों को दिखाना है कि मेरे पास भी गाड़ी है। फिर रात में ना तो सलोनी ने खाना बनाया और ना ही उसने खाया। तभी रात को उसकी सहेली का वीडियो कॉल आया। उसकी सहेली कहती है, अरे सलोनी देख मेरी नई गाड़ी, हमने आज ही एक नई गाड़ी ली है, अब तू बता तू कब ले रही है नई गाड़ी? सलोनी, वो हाँ हाँ, अरे बहुत जल्दी मैं भी गाड़ी ले लूँगी, अब देखना तुम सबसे महंगी वाली गाड़ी लूँगी और तुम सबकी सब देखती रह जाओगी। उधर आकाश छुप के ये सब देख रहा था। वो सोचता है कि मैंने माँ को कितना मना किया था कि मुझे शादी नहीं करनी, पर माँ ने उस समय मेरी एक नहीं सुनी। अब मुझे ये सब झेलना पड़ रहा है। अब ऐसे मैं इनके लिए, इसके लिए नई गाड़ी कहाँ से लाऊं? फिर अगले दिन आकाश नौकरी की तलाश में निकल गया। तीन चार जगह पर उसने इंटरव्यू भी दिया, पर कहीं भी उसे नौकरी नहीं मिली। एक जगह, देखिए अभी तो नौकरियां है ही नहीं और तुम तुम्हारे पास एक्सपीरियंस भी नहीं है, ऐसे में हम तुम्हें नौकरी पर कैसे रख लें? पर तुम ये नौकरी चाहते क्यों हो? आकाश, सर वो मेरी पहली नौकरी जा चुकी है, बस इसीलिए। बॉस, अच्छा अच्छा, अभी तो देखो मेरे यहाँ कोई नौकरी नहीं है। आकाश, सर कुछ भी काम करा लीजिए, मैं सब कुछ करने को तैयार हूँ, बस मुझे नौकरी दे दीजिए। बॉस, अच्छा अच्छा, मुझे एक ड्राइवर की आवश्यकता है, गाड़ी चलाना जानते हो? आकाश, हाँ जी सर जानता हूँ। बॉस, अच्छा तो फिर मेरे यहाँ ड्राइवर बन जाओ और रात को गाड़ी अपने घर पे ले जाया करना। आकाश, जी सर मैं कर लूँगा। बॉस, पर मेरे ऑफिस जाने के समय तुम्हें मेरे घर पर ला गाड़ी लानी होगी और फिर शाम को मुझे ऑफिस से घर छोड़ना होगा, तब तुम गाड़ी अपने घर पर ले जाना। आकाश, जी सर जी।
रात को आकाश गाड़ी अपने घर ले गया। उसने पहले अपने बॉस को उनके घर छोड़ा, फिर वो गाड़ी अपने घर ले गया। तभी उसे एक आइडिया आया। जब वो गाड़ी अपने घर ले गया तो सलोनी उस गाड़ी को देखकर फूली नहीं समाई। वो बोली, अरे वाह, तुम सच में गाड़ी ले आए? ये गाड़ी तो कितनी बड़ी और कितनी सुंदर है, बहुत महँगी भी होगी ना? आकाश हाँ देखो, तुम कब से गाड़ी गाड़ी कर रही थी ना? लो तो आज मैं गाड़ी खरीद के ले ही आया। सलोनी हाँ हाँ वाह कितनी अच्छी गाड़ी है हमारी पहली गाड़ी, कितनी सुंदर है, कितनी बड़ी है। सरला, पर बेटा, ये तू लाया कैसे? तुझे नौकरी मिल गई क्या? आकाश हाँ माँ, तभी तो ये गाड़ी खरीद के लाया हूँ। चलो अब आप दोनों गाड़ी में बैठो, मैं आप दोनों को घुमा के लाता हूँ। फिर आकाश अपनी माँ और बीवी को गाड़ी में बिठा के शहर का एक चक्कर लगा के लाया। उसने अपनी माँ और बीवी को झूठ ही बोल दिया था कि ये गाड़ी वो खरीद के लाया है। उधर सलोनी वीडियो कॉल करके अपनी सहेलियों को अपनी नई कार दिखाने लगी। अरे देखो तुम लोग, ये है मेरी नई गाड़ी, देखो तो कितनी सुंदर और कितनी बड़ी है। सलोनी बेहद खुश थी और उसको खुश देखकर आकाश भी बहुत खुश था। पर वो कहते हैं ना कि झूठ के पाँव नहीं होते, वो ज़्यादा दिन नहीं चल सकता। कुछ महीने तो सब ठीक चला। फिर एक दिन सलोनी की एक सहेली ने उसे कॉल किया, अरे सलोनी, शॉपिंग पे चल हमारे साथ, हम सब जा रही हैं। सलोनी हाँ हाँ ठीक है, मैं भी आती हूँ अपनी नई गाड़ी लेके। उधर आकाश का बॉस ऑफिस जाने के लिए आकाश का इंतजार कर रहा था। बॉस सोच रहा था, अरे आज ये आकाश कहाँ रह गया, मुझे ऑफिस के लिए लेट हो रहा है, रोज़ तो टाइम पर आ जाता है। फिर बॉस ने आकाश को फ़ोन भी किया। आकाश ने फ़ोन भी नहीं देखा क्योंकि आकाश तभी उठा था। आकाश उठा तो उसने देखा कि गाड़ी तो वहाँ थी ही नहीं। आकाश कहता है, अरे माँ, गाड़ी कहाँ गई? सरला, बेटा और गाड़ी तो बहू ले गई, कोई बात नहीं, ले जाने दे, तू आज बस या ऑटो से चला जा अपने काम पर। आकाश, ओफो, अब माँ को क्या बताऊँ कि गाड़ी ले जाना ही तो मेरा काम है। फिर आकाश बस में ही बॉस के घर चला गया। बॉस ने उसे खूब फटकार लगाई, अरे आकाश, तुम्हारे कारण आज मैं अपने ऑफिस नहीं जा पाया। अरे तुम्हें मैं अभी ड्राइवर की नौकरी से निकालता हूँ, शाम को मेरी गाड़ी मेरे घर पे लाके खड़ी कर देना, समझे? उधर सलोनी दोपहर को आई गाड़ी लेके, उसके पीछे पीछे कुछ लोग भी आए। वो लोग बैंक से आए थे, जो लोन आकाश ने ले रखा था ना, वो किस्त नहीं दे पा रहा था, तो वो लोग उसकी गाड़ी को ले गए। बैंक वाले कहते हैं, अरे यहाँ पर आकाश कौन है? आकाश, मैं ही हूँ, कहिए क्या बात है? बैंक वाले, अरे ये तुम्हारी गाड़ी है ना, तो हम इसे ले जा रहे हैं क्योंकि तुमने बैंक का लोन नहीं चुकाया। ये कह के वो लोग गाड़ी ले गए। आकाश, हे भगवान, ये क्या हो रहा है, मेरी तो नौकरी भी चली गई और बॉस की गाड़ी भी गई वो अलग। सलोनी, क्या क्या मतलब नौकरी चली गई? अरे बस में चले जाते हैं आज अपने ऑफिस।
आकाश, अरे अरे, मेरा काम ही तो वो गाड़ी है, क्योंकि मैं ड्राइवर हूँ। अब आकाश ने अपनी माँ और बीवी को सब सच बता दिया। आकाश, अब तो मुझे जेल हो जाएगी, ये सब तुम्हारी वजह से हो रहा है, तुम्हारे लालच और दिखावे के कारण आज मैं कहीं का भी नहीं रहा। पुलिस और जेल की सुन के सलोनी डर गई। वो बोली, आकाश प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने अपनी झूठी शान और सहेलियों की वजह से आपको बहुत दुखी किया। सरला, देखो बहू, तुम घर की लक्ष्मी हो और घर की बहू का काम होता है सबको और अपने घर को सुरक्षित रखना, पर आज तुमने सबको सभी बर्बाद कर दिया। अब सलोनी को अपनी गलती का पछतावा हो रहा था। उसने अपने सारे गहने बेच डाले और बैंक का लोन चुका के वो गाड़ी वापस ले आए। फिर आकाश गाड़ी वापस करने बॉस के घर गया, साथ में सलोनी भी थी और उसने भी, सलोनी ने रो रो कर बॉस से माफ़ी मांगी। सलोनी को इतना रोते देख आकाश के बॉस ने आकाश को तो नहीं निकाला। फिर उन्होंने सलोनी से कहा, देखो बेटी, तुम मेरी बेटी की तरह हो, इसलिए मैं तुम्हें समझा रहा हूँ। देखो, दिखावे और लालच से कुछ नहीं होता, मेहनत और ईमानदारी से काम करो तो तुम अपने घर में एक गाड़ी ज़रूर ला सकती हो। फिर सलोनी भी कॉल सेंटर में काम काम करने लगी। अब सलोनी कोई जिद नहीं करती थी, घर का माहौल शांतिपूर्ण था। फिर जल्दी ही उन्होंने पैसा जमा करके एक नई गाड़ी भी ले ली। अब वो खुशी खुशी रहने लगे। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.